पशले कुछ दिनों में नीबू की कीम्तों ने सारे रिकॉर्ड तोड दिये आम तौर पर 50-70 रुपए किलो में बिखने वाले नीबू की कीमत कई शहरों में 3-400 रुपए किलो तक पहुँच गया है आम तोर पर 2-3 रुपए में बिखने वाला एक नीबू 10-15 रुपए तक में बिख रहा है गर्मी के दिनों में जब नीबू की ज़रत सबसे ज़ादा होती है तो रिकॉर्ट तोड कीमतों की वज़ा से नीबू आम आदमी की पहुत से दूर हो गया है पिशले 15 दिनों से देश में नीबू की कीमतों में तेजी से उचाराया है देश के जादा तर शहरों में नीबू 250-400 रुपए किलो तक दिख रहा है और उसकी रिटर कीमत 10-15 रुपए तक पहश गई है राज़ारी देली में नीबू करीब 250-300 रुपए 30 किलो ग्राम में विक रहा है देश से कुछ अने बड़े सहरों में भी पिशले कुछ दिनों में नीबू की कीमतों में तेजी से जापा हुआ उधरान के लिए मुंबई, हैदराबाद और कॉलकाता में एक महीने पहले 50-100 रुपए किलो भी बिक रही नीबू की कीमत अब 300-400 रुपए किलो तक पहुँच गई है पूरे की होलसल मार्केट में 10 किलो नीबू का एक डाग 1750 रुपए भी बिक रहा है आम तोर पर 10 किलो के एक बैक में 350-380 नीबू होते हैं वहीं पूरे में एक नीबू के रेटल कीमत करीब 10-15 रुपए है वैसे तो ये नीबू हरे हैं यानि अभी पके भी नहीं लेकिन इनके आने से कीमतों में गिरावट आने की उम्मीद जगी है इससे अगले कुस दिनों में नीबू की कीमतों में कुछ किरावट आ सकता है जानकारों का माना है कि नीबू की कीमतों की पुरी तरह अक्ट्यूबर तक ही समान होने की उम्मीद है क्योंकि अब नीबू की अगली फसल अक्ट्यूबर तक ही तयार होगी उसके बाद ही नीबू की आवक में सुधार होगा साथ ही अभी इन इलाकों से अम्बे पाहर सीजन वाले नीबू के भी आने की उम्मीद है जहां नीबू के पदन में मौसन की चादा मार नहीं पड़ी थी गिरो रिपोर्ट आईपेन